राधे राधे सभी को, कैसे हैं आप सब? तो आज की जो हमारी रेसिपी है वो एकदम चटपटी और चटाकेदार है, बिल्कुल अचारी फ्लेवर वाली। तो आज हम बनाएंगे acharialoo, जो बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो आइए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। इसके लिए मैंने ये सात से आठ आलू, करीबन आधा किलो के करीब आलू है, जो छोटे और मीडियम साइज़ के हैं, इनको मैंने बॉईल कर लिया था। चाहे तो आप कच्चे भी रख सकते हैं, लेकिन बॉईल करने से ये बनाने में आसानी होती है। तो अब हम लेंगे एक फोक और एक फोक की मदद से इन सभी आलूओं में इस तरीके से ऐसे छेद से कर लेंगे, जिससे कि क्या होगा, जब हम इन्हें पकाएंगे ना तो मसाले जो है वो अंदर तक चले जाएंगे और ये अंदर से हमें फीके फीके नहीं लगेंगे। पूरी तरीके से इनमें मसाला भर जाएगा और ये बहुत ही टेस्टी लगेंगे। तो बस ऐसे आलू लेने हैं आपने और इन सबको ऐसे फोक की मदद से ऐसे इनमें छेद से कर लेने हैं। तो मैंने सभी को कर लिया है। अब हम बनाएंगे हमारा अचार का मसाला। उसके लिए हम लेंगे दो टेबलस्पून साबुत धनिया, थोड़ी सी अजवाइन, हाफ टेबलस्पून राई और हाफ से भी थोड़ा कम मेथी दाना, ये तीन लौंग और तीन काली मिर्च, हाफ टेबलस्पून जीरा, दो सूखी लाल मिर्च और हाफ टेबलस्पून कलौंजी और साथ में हम लेंगे दो टेबलस्पून के करीब सौंफ। ये छोटी वाली सौंफ है जो कि थोड़ी सी मीठी भी होती है, तो आप मोटी वाली भी ले सकते हैं, लेकिन ये छोटी वाली थोड़ी सी इसमें मिठास होती है, तो मैं ये छोटी वाली सौंफ ले रही हूँ। तो अब हम इन सभी मसालों को करेंगे ड्राई रोस्ट। उसके लिए लेंगे एक पैन और इसको लो फ्लेम पर, हाई फ्लेम पर हमें मसालों को रोस्ट नहीं करना है, क्योंकि हाई फ्लेम पर अगर हम इनको रोस्ट करेंगे तो ये जल्दी ही जल जाएंगे और हमें मसाले जलाने नहीं हैं, बस इनको हल्का सा रोस्ट करना है। तो सभी मसालों को हम ऐसे लो फ्लेम पर चलाते हुए रोस्ट कर लेंगे और जब इनमें हल्की सी खुशबू आने लगे तो बस उतना ही रोस्ट करना है, उससे ज़्यादा हमें नहीं करना है, वरना उससे ज़्यादा तो ये जल जाएंगे। तो बस ऐसे चलाते हुए लो फ्लेम पर हम इन्हें रोस्ट कर लेंगे जब तक कि इनमें खुशबू ना आए। तो ये देखिए अब इनमें एक खुशबू सी आने लगी है। तो अब हम गैस की फ्लेम को कर देंगे बंद और इन्हें ठंडा कर लेंगे। उसके बाद हम इन्हें पीस लेंगे। तब तक हम लेंगे एक कढ़ाई, उसमें लेंगे तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल। अचार जब हम बनाते हैं तो हम सरसों के तेल में ही बनाते हैं, तो आज हम अचारी फ्लेवर वाली सब्जी बना रहे हैं तो उसके लिए भी हम सरसों का तेल ही लेंगे।
आप चाहे तो कोई रिफाइंड ऑयल भी ऑयल भी ले सकते हैं, लेकिन अचार जो है वो सरसों के तेल में ही अच्छा बनता है तो इसकी रेसिपी भी उसी में ही अच्छी बनती है। तो बस इसमें हम डाल देंगे अपने आलू और इन्हें ऐसे बस चलाते हुए फ्राई कर लेंगे, जब तक कि इन पे, इनके ऊपर एक क्रिस्पी सी लेयर ना आ जाए। तो ये मैंने सभी आलूओं को फ्राई कर लिया है, इनमें एक अच्छी सी लेयर आ गई है और ये क्रिस्पी भी हो गए हैं। तो अब इन सभी आलूओं को हम निकाल लेंगे। ये देखिए, और जो हमारा कढ़ाई में तेल बच जाएगा उसे ही हम यूज़ करेंगे। बस कढ़ाई या तो आप दूसरी ले लीजिए या इसे ही धोकर दोबारा से ये तेल ले लीजिए। मैंने इस तेल में से को थोड़ा सा छान भी लिया था। तो बस अब इस तेल में हम डालेंगे वन टीस्पून जीरा और एक से दो पिंच के करीब heeng. अब इसमें मैं ले रही हूँ बड़े साइज़ की एक प्याज, जिसको मैंने ऐसे बारीक चॉप कर लिया था। तो प्याज को भी अब अब हम ऐसे ही चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। प्याज को भी बहुत ज़्यादा हमें लाल नहीं करना है, बस थोड़ा सा भून लेंगे, थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए इनका, ट्रांसलूसेंट सा पिंक सा कलर आ जाए, बस इतना भून लेंगे। और साथ में इसमें डाल रही हूँ मैं ये तीन हरी मिर्च, ये काफ़ी तीखी वाली मिर्च है। तो अगर आपके पास कम तीखी वाली मिर्च है तो आप ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं। अब गैस की फ्लेम को हम कर देंगे बंद और इसमें सूखे मसाले डालेंगे। उसके लिए हम लेंगे एक चम्मच red chilli powder, हाफ़ चम्मच हल्दी पाउडर और एक ये वन टेबल स्पून मैंने लिया है धनिया पाउडर। बस इनको थोड़ी सी देर एक से दो सेकंड चलाते हुए इन मसालों को भी भून लेंगे। हाई फ्लेम पर हमारे मसाले जल जाते हैं, इसलिए फ्लेम लो ही रखना है। अब हम इन्हें डालेंगे हमारे आलू जो हमने फ्राई किए हुए थे। अब गैस की फ्लेम को ऑन कर देंगे, लेकिन लो ही रखेंगे, हाई अभी नहीं करेंगे। तो इन आलूओं को भी इन मसालों में अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक से दो मिनट के लिए। अब जो मसाला हमने रोस्ट किया था achari masala, उसे मैंने पीस लिया था मिक्सी के जार में। उस मसाले को भी हम इन आलूओं में डाल देंगे और इसे भी अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। जैसे ये मसाला आप डालेंगे ना तो बिल्कुल अचार की सी खुशबू आने लगेगी आपके किचन में। साथ में मैं ले रही हूँ हाफ़ टी स्पून काला नमक और हाफ़ टी स्पून नॉर्मल नमक जो हम यूज़ करते हैं। नमक आप अपने हिसाब से भी डाल सकते हैं जितना आप खाते हैं। तो बस इसे भी मिक्स कर देंगे। तो अब देखिए ये हमारे आलू काफ़ी ड्राई ड्राई से लग रहे हैं। तो अब हम इनमें डालेंगे तीन से चार चम्मच के करीब पानी और बस इन्हें मिलाकर थोड़ी देर के लिए हम इन्हें पाँच से सात मिनट के लिए ढककर पकाएंगे।
तो ये देखिए, पाँच से सात मिनट बाद अब मैं चेक कर रही हूँ। तो ये अब हमारे आलू काफ़ी हद तक पक गए हैं। अब बस लास्ट में इसमें डालेंगे हम amchur powder. जितना खट्टा आप पसंद करते हैं, मैं इसमें डाल रही हूँ one and half tablespoon amchur powder. तो इन्हें भी अच्छे से मिक्स कर देंगे, क्योंकि हमने आलू पहले ही बॉईल किए हुए थे तो इनको पकने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता, तो ये जल्दी ही पक जाते हैं। तो अब देखिए मैं इसे सर्व करती हूँ। ये देखिए, जब आप इसे खाएंगे ना तो बस उंगलियां चाट चाट कर खाएंगे और घर में सभी बड़े बच्चे सब मांग मांग कर आपसे बनवाएंगे। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें।